वेल्कम टुमाई चैनल क्येटिवीटी आज मैं बैठे हुए एक छोटे शिवो का मुर्ति बना कर देखाऊंगा मुझे उमिद है सभी को एक नया किसम का मुर्ति पसंद आएगा पहले मैंने ट्राइंग बनाया एक छोटे शिव ध्यान कर रहा है इस बर मैं इसे मिट्टी से बनाऊंगा इसलिए हमको मिट्टी ब्राश चाकर इसका अबोश्रक्त हो पहले की तरह इस बार भी मैं यह बोलूंगा कि पहले मिट्टी से शेरीर का एक जिनरेल शेप लाने की कोशिश करूंगा यह दि आप पहले शेरीर के एक जिनरेल शेप बनाता है तो काम बहुत आगे बाट जाती है और छोटे-छोटे गल्दियों भी समझ में आती है सीर, साती, पेठ, हाथ, पेरों को सही जगा पर रखकर हम शेरीर का एक जिनरेल शेप ला सकते हैं शेरीर के जिनरेल शेप लाने के बाद जिस हिस्तों पर शेप ला सकते हैं मिट्टी का अधिक अवश्यक्ता होगी वह पर हम मिट्टी लगा सकते हैं शाती पर, पेठ पर, मिट्टी लगा कर हम से रूप देने की कोशिश करेंगे कि अवश्यक्ता हुश्यक्ता हुश्यक्ता है मैं इसले वीडियो की तारा इस बार एक वीडियो में संपुर्णों काम को नहीं देखा रहा हुँ मैं कुल तीनों वीडियो में इस संपुर्णों काम को दिखाऊंगा इस कामों में वीडियो को बहुत काम काटोती के साथ आपकी सामने पिश्कर रहा हुँ मैं नहीं रहा हुँ स्थी म 그리고 तार प्यक्ता है मैं अुल वीडियो तार याई झाल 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 चेहरे बननने के लिए पहले चाकू के सथ दगूंगा और उचे इस पर छोटे छोटे मिट्टी लगे पर रुपका सहिया कर देने के खुशिश करूंगा सरीर के समन नाकृति बन जाने के बाद सरीर के एक-एक हिस्सो को जैसे हाथ सीर को सरीर से अलग करके उसे साप करूंगा और साप होने के बाद बापस उसे सही जगा पर जोड़ूंगा ठहुआ झाल समय कर दो हचिस पर के एक शुश्वार के उसे बाद टivals ΤZ अगले वीडियो में मैं आपको देखाऊंगा कि शरीप के रिमने हिस्तों को कैसे साब किया जाए अगले वीडियो को पापतकरने के लिए आप जालू करे ताकि वीडियो मिसना जाए